नमस्कार सु स्वागतम साथियो तो आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने चैनल RBSC इंडियूस क्लासिज में देखे साथियो हम साइन्स में विज्ञान में अध्यार नमबर चट्टा सल रहे है जो कि है रासाइनिक अभी क्वियाई एवम उत्वेविक ठीक है दोस्तो और उसमें हमने पिछले विडियो तक रासाइनिक समिकरण जो होते है उनको कैसे लिखा जाता है और उनको संतुलित कैसे किया जाता है उसके बार में हमना पढ़ लिया है उमें देखिया कि आपको रासाइनिक समिकरण जो होते है वो संतुलित करने अच्छे से आगे होंग की कम्यां के उनको बारेंगे ठीक है रासायानिक की विश्ष्ष्था और याद रखनी राग्या बागी जो याद रखने वाकिक स्टैप्स तो जो है वो एक पूछयाता नहीं है बस जो है आमें एक बार लिखना है तो एक बार हम लिखके समझ लेते हैं ठीक है दोस्तों तो आपको पता कि क्रिया कारक जो पदात बनता है उसको हम कहते है उत्पाद, ठीक है दोस्तों यह आपके क्रिया कारक को उत्पाद हो के तो इन आपको एथेन चोड़ लिया और इसमें एथेन जोड लिया एथेने लिए अपने लिखे लिखे है और शाथ उसका किनन से γड़क साथ या निशान के लिख Fahrenheit दूसरे step में क्या बोला है कि यदि क्विया कारक के उत्पाद एक से अधिक हो तो हम प्लेस का निसान लगाते है मतलब इसका कहने का मतलब यह है कि यदि यहाप जैसे कि यहाप अभी कारक है यह क्विया कारक है है वो एक से अधिक है तो इनको जो है हम तिर प्लस कर निसान से लिखेंगे कि एक प्लस यरी मैं और यह कीयाकार को प्लस लिखेंगे तो यह अब हम्य आती है अब देखें दोस्तो तिस्ता स्टप गया क्या बोला कि वरमान सनग्षन नियम से क्विया कारक और उत्पाद में पर्मानों के संख्या समान करने है तो हम जो है वो जो समेकरन को संतुलित करते है उनमें जो है क्या करते है क्विया कारक और उत्पाद के जो पर्मानों है उनकी संख्या को समान हितर करते है न यही तो जो हम करते हैं तो यही जो इसने बोलेगा, ठीक है? अब यह द्वरयामान सनरक्षन का नेम क्या है? देखिए दोस्तो आपने, जो है वो 9th या फिर 8th में पढ़ा होगा, कि द्वरयामान सनरक्षन का नेम क्या होता है? यह कभी आपको पूछ सकता तो इसको आप याद रख लीजिए बाकि सिंपल ही है कि रासाइन कभी क्विया में द्राइवमान नत उत्पन होगा और नहीं नस्ट होगा ठीक है सिर्फ द्राइवमान जो है वो एक रूप से दूसरे रूप में रूपान्तृत होता है यह आपक परढ़ को प्रोसरे होती है न यह हम क्या बोलते है चैसे के देखिये यह आपका माला लोत मैं थीग ह Renacci न हॉम्हाल है की प्रोसर में होती है प्रेक्रिया रसे हम क्या बोलते है या सब्सक्रीया है और फिरन ट्राइल विधी कहते हैं जैसे कि देखिए यहाँ पर माल लो टू है ठीक है अब आपको इसको संतुलित करना है ठीक है तो आप क्या करोगे सबसे पहले आप क्या करोगे कि आप जो है ना हाइड्रिजिजन और और ऑक्सिजन को छोड़ के दूसरे परिमानों को करोगे संतु तो यहाँ पर करप कर आंड़ने action क करोड़ सं संतुलित है य। इसको क्या करोगे दो संतुलित हो गया ही संतलित हो गया लेकिन हाइडोज़kład क्या हो देखिए हाइडोलो देखिए हाइड़ोजन या पर कितने हैं दो जो यदू आइट कैसे दूट नहीं बाएड़ा है तो यह नहीं कम हो गई आप दो सकूना करलोगे यहारे बिस्ट भॉर घंघरा है तोcor short exam में पूछ ले कि अनुमान विदी या हिट अंड ट्रायल विदी इसको आप आप नाम को याद रखिये हिट एंड ट्रायल विदी कि यह क्या होतीओ तो जुए आपको पूछ ले तो आपको लिखना है कि में दोनों और कि अनुवा की पर मैं दों को संस्तुलित करना ही जो है वह हिट अंट्रायल जी कहलाती है ठीक है इसके बाद a step किया है पांच स्टप यह भी आपको आती है कि oxygen और hydrogen को छोड़ कर हम दूसरे औरो को संस्तुलित करते है तो यह तो जिए हम पहले से सीख रहे है के oxygen और hydrogen को छोड़ का हम दूसरे अंड़ों को संतुलित करेंगे देखे दोस्तों जिदे आप यह वीडियो डार्क ली देख रहे हैं तो इससे पहले मैं आपको सला देता हूँ कि आप पहले वाला वीडियो देख लीजिए रासायनिक समीक्रण को संतुलित करने का उसमें मैं जो है इसको देखे तो आपको जो और भी अच्छे से समझ में आएगा तो हम जो है पांचवेश्टे में आपको बोला है कि hydrogen और oxygen को आप छोड़ कर दूसरे अंड़ों को संतुलित करेंगे खिंगे दोस्तों यह हमें आता है इसके बार में प्रॉतिक अवस्ता लिखनी है अब देखे दोस्तों पॉतिक अवस्ता जो है क्या होती है। पॉतिक अवस्ता का मतलब जैसे इसके अंचा का अवस्ता कया है कि यह देखने में कैसा है। इसका रहें ग लिखते है L, साथे साथ जो आपका थोस होता है, न, थोस को हम English में बुलते है solid, क्या बुलते है solid, और solid किस से start होता है? S से तै, इसलिए हम थोस को S से लिखते है साथे साथ हम लिखते है gas, देखे gas जो है न, उसके English में हम gas ही बूलते है घ्डी ए doen का European को एक विलकु ना हम एंग्लिश हों बोलते हैं क्या कu बोलता है एक्यू ढande जले विलिन के लिए AQ का उप्यों कर तो यह इसमें लिखा हुआ है लिक्टोर्स के लिए क्या है आपकी solid, यह समझे लो, इससे जो आपको पता चल जाएगा, त्थीक है दोस्तों, यह theo को degree है उत्क्रम् logos अब देखें दोस्तों उतक्रमनी अभीक्विया क्या होती है यह हम आगे जेवाले जो लेक्ट्र है सिर्फ एक दिसा में चलती है लेकन उतक्रमनी अभीक्विया यहां पर देखे आदर तीर इस दिसामें इस डिसामें इस लिए हम इसको इस तीर के निशान से यूज़ करते हैं अब इसके बाद आपका eight-way step कहा है कि ताप और जो दाब हम यूज़ करते है ना उन ताप और दाब को जो हम तीर के निशान के ऊपर लिखते हैं ताप और दाप दिया है जैसे कि यही पर यदि हम देखल के साथ तीन सो तीयत्तर डिगरी कहलें देंगे ना तो इसको तीव के निसान के ऊपर लिखते है बस यही जो है बोल रहा है है उंको ही याद करना बाकी जो फ़यत को सब्झार और इसनों कि बिल्गुल जयोतने कोई समें से जो पूचने वाला है नहीं प्ल्ट सिंपल बात थे कि इसमग में रखने है याद रेकने है ठीक है अब देखिए सबसे लाष्ट वाला स्पर्प क्या है सबसे वाला इस्ट व्लब जो यह आपका उस्मक उस्मक शेपी जोशिंग है और उसमक सोषिंग प्लेटर उपने हाथों में लेते हो और थोड़ा सा पानी डाल के थोड़ा सा रेगरते हो तो वह घ्रम फिल होता है मतलब उसमें जो है ना जो आपने वाशिंग प्रावडर में पानी मिलाया ना तो उससे वह उश्मा निकली है ठीक है तो उसमा जहाँ पर निकलती है उसमा शेपी कहते है और जिए आप किसी दो अभी क्विया, दो पदाफसों को मिलाओ गए ना, तो वो अभी क्विया होदे के बाद बिल्लकुल ठंडा हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, तो उस अभी क्विया को हम उश्मा शोशी अभी क्विया कहते है, तो उसमा शेपी अभी क्विया के लिए जो है उसमा निकली है इसके लए इसके लिए इसके लिए बलस का निसान लगाएंगे और जहाँ पर उसमा खतम होंजो किस निसान कीलो मॉल निकले है यहाँ पर प्लस का मतलब यह है कि उश्मा निकलती है, अब इस समीक्रोंड को देख अगर आप पता लगा सकते हो, कि इस अभी क्रिया में 10.5 किल्लो कैलरी पर मोल उश्मा निकली है, पर इसका कोई मतलब नहीं, प्लस से इतना आप समझ गए, कि उसमा निकली है, और माइनस इसका मतलब क्या है कि जब नाइट्रिजन और ऑक्सिजन कर आते हैं तो इसमें 21.6 किल्लो कैलरी पर मोल उश्मा न वो खतम हुई है, इतने उश्मा न वो खतम हुई है, मतलब यहाँ पर विलियन जो है न वो क्या हो गया अगा, ठंडा हो गया हो ठीक है, इससे बस आपको यह समझ में आता है, तो यह भी जो है आप अपने दिमा में रखिए, आपको जो है काम आएगा, अब इसके बाद आपका जो है वो देस वासब से लास्ट वा जो है इस्टेप है, वो क्या है कि उत्वेवक को तीरी का निसान के उपर लिखा जाता है, अब पहले तो आपको एक दोस्त खड़ उसे, तो उसने क्या कर लिया, कि आप दोनों के बीच में क्या कर लिया, जगड़ा, अब जगड़ा किसने कराया, उससे तीसरे ने, तो जो तीसरे है ना, उससे हम क्या करते है, उत्वेवक, मतलब उत्वेवक वो होता है, जो किसी अभी क्विया को जो है और डिखिए किस तबीके सरे निक्ते जैसे कि हमां किसका क्या यूज किर लिया यह आपका कौण सा है। इतिन है पलस हाईडर contamination इसको जो है हमने उत्वेवन करने क्लिए इसको अभी क्वियरको तेज करने के लिए हमने किसका विप्यो किया न आई द्था निकल का इसके बाद अब हम पढ़ लेते हैं रासाइनिक समीक्रण की विश्यस्ता है और इसके कमिया तो देखिए अब रासाइनिक समीक्रण की विश्यस्ता है और रासाइनिक समीक्रण की सीमा क्या उनके बारे में पढ़ते हैं लेकिन इससे पहले जो है हम एक समिक्रण जो है इससे समिक्रण को संतुलित कर लेते हैं देखिए आपको संतुलित जो समिक्रण जो है वो क्या देखा है इससे समिक्रण से आपको क्या पता चलता है कि यहां समिक्रण में जो है वो कौन से अभी क्या वो यह उत्क्रमनी है कैसे पता चला कि यहां पर तीव के निशा एक इस साड़ है और एक इस साड़ है मतलब यह उत्क्रमनी अभी क्या है पहले हम चेक कर लेते हैं कि यहां अभी क्या संतुलित है या असंतुलित तो देखे पर nitrogen 2 है और यहाँ पर nitrogen कितने है 1 मतलब यहाँ पर nitrogen को हमें संतुलित करने पड़ेगा तो जो है nitrogen को संतुलित करने के लिए हम इसको 2 से गुणा कर लेंगे यह हमने इसको 2 से गुणा कर लिया तो अब देखिए यहाँ पर nitrogen 2 होगे यहाँ पर nitrogen 2 है ठीक है अब हम लेते है hydrogen को hydrogen मतलब यह तो को हमें को मतलब naha है कि है इस से में गाले मिलती है अब जिए पॉइंट पे आता हूं कि आ एक को यह पूर्च लेना की विशेस्टों आपको कोई है दिमार्ग में लाना है और आपको सोचना है कि सया था सां escritor हैंसे कि किस के जानकारी मिलती है जो पदार्थन का पता चलता है जैसे कि नेटोजन जो आ 지금은 जिसकों है रास्तार आप्ट के विष्स्ञा करें अभी कारक मी mister पात है उनके बारे में संपूर्ण जानकारी इस रासाइनिक समिक्रण से उनके बारे में संपूर्ण जान खरब मिल जाएगी पद्यार्तों की पहतिक रवस्था की जान करी मिलएक प्राविक पश्थती है जैसा नाइट्रोचन गया सवस्थता में है हाइडोजन गयस रवस्था में है और अमोनिय यasts इयसके उथ्याइक हो गया उत्फेख वंगया उंकी जान करवी मिलते हैं, जैसे की यहाँपर देखिए, इस अभीक्विया को कराने के लिए जो आविशक परिश्थित्य हैं उसकी जानकावी मिलती है, ठीक है? साथ साथ देखेए, ंभीक्विया उश्मा या उस्मा शोसी है यह स्परस्ट हो जाता है मतलब कोई समीकर्ण दे रहा है अब यह आप पर जहना इस तरीके से लिखा होता कि मालू प्लस क्या हो गया माइनस या पर लिख लो प्लस है टेन पॉइंट ट्री किलो कैलरी पर मोल ठीक है अब इससे जो है वह उस्मा क्षेप यह क्योंकि इसमें प्लस का मतलब अभी रूश्मा जो है वह निकल रही है तो यह आपको जानकारी मिल जाती से इस रासाइनिक समीकर्ण से तो यह को अभी थे क्रिया उतक्रमनि लिए तो यह उतक्रमनि की तो जह है आप समिकर्ण दिमाग में रहा है आप औरakenा देमाग में रख सकते हो या फिर समेकरेंट देमाग में नहीं र Cameron तो भी आ आप सोचए सकते हो कि आसानिक ब्रेख से मैं पता आउसनीरगे पता प्रयरत के वस्ता में पता चलते है पोरी क्रिया कारे को उतप़ा है उनकी पोरी संपूर्ण जानकारी मिलती है यह सभी जानकारी मिलती है यह समय क्योंट की विश्रिष्टा है क्या क्या हमें विश्रिष्टा बोल दी जाए तो इसका मतलब रासानिक समय क्या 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 जानकारी मिलती है बस वो ही लिखना है विश्रिष्टा हमें सिर्फ यही लिखना है इससे आपको यह याद करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी एक बार लिख लिजिए और एक बार आक बंद करके यह इससे कौप्य को बंद करके वापिस अपने में दोहरा विए कि क्या-क्या हमें जानकारी मिलती है आपको जहेए यही पर याद हो जाएगा ठीक है अब हम बात करता है इस रासाइनिक समीक्रण की सीमा की जो रासाइनिक समीक्रण है उनकी सीमा यह वह क्या है तो सीमा जहां पर बोल दिया जाए तो था लेकन एक दम एक्जेक्ट जानकावी नहीं बिलते थी हमें अभी क्या से ये रासानिक समयक्षरी कमी क्या थीष और इससाइ पहुआ काऱक उत्पात की सानदिता थीचैसिती आपने अभी जैसे कि पिछले lecture में हमने क्या किया रासानिक समेकरण को संत्युलित किया या पर इतना पड़ा तो कई पर भी आपने सांद्रता की बात नहीं सुनी अब यह बात नहीं सुनी इसका मतलब क्या कि सांद्रता इसमें कई आता ही नहीं है मतलब यह सांद्रता की जानकारी नहीं देता है वैसे सांद्रता जो होता क्या है कि जैसे कि आप ऐसा समय लिए कि या पर हमने लिया है नाइट्रुजन तो जैसे वो नाइट्रुजन कितना लिया है इसकी जानकारी हमें यह नहीं देता है बस इसकी दो ही कमी थी क्या कमी पारिवे कमी? पूर्णे जांकरीन ही मिलती है और सांदता के बारे में कुछ इस परष्टन नहीं होता है तो यह इसकी दो कमी और यह इसकी विश्षिष्टा होगी तो यह है हमारा पूरा रासाateg समेकरन कैसा लिखा जाता है? कैसा संतुलित किया जाता है और इसको लिखने के steps क्या क्या है दोर्माद संद्रक्षन का नियम क्या है आपके hit and trial विदी जो है वो क्या है इसके सीमा है और आसानिक समेरिकरन की विशेष्टा इन सब के बार में हम आज पढ़ा है ठेके दोस्तों उम्मिद है कि आपको यह ले क्यास के बच्चों के सबसे मतलब सबसे डाउट फूल जो है वो एक मतलब टैंशन वाली बात यह है कि जो विस्था पर अभी क्या होती है ना उसमें बहुत से लोग जो है बहुत से स्टुडेंट कंश्यू जयते है तो उसको मैं इतने शॉर्ट ली विदीश आपको समझा आ जाएगा ठेक है दोस्तों थैंक यू